बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम students, welcome back to my channel all about maths with Sehar. आज की video class 7 के लिए है, chapter 3 है, decimal numbers and exercise 3 start करते हैं। क्वेश्चन नंबर इसका 12 स्टार्ट करने लगे हैं। अगर आपको इसके रिमेनिंग क्वेश्चन चाहिए तो डिस्क्रिप्शन में जाएँ, वहाँ पे मैंने प्लेलिस्ट का लिंक ऐड कर दिया हुआ है, सारे क्वेश्चन आपको वहीं पे मिल जाएंगे। Find the decimal values of the following fraction. अब ये जो है ना पार्ट इसका 4 है, अगर आपको इसके रिमेनिंग पार्ट्स चाहिए तो वो भी डिस्क्रिप्शन में ही मिल जाएंगे। तो सिंपल हम इस डबल फ्रैक्शन को सिंगल फ्रैक्शन में कन्वर्ट करते हैं, उसके बाद इसको डेसिमल में कन्वर्ट करते हैं। तो आपने क्या करना होता है, जो जो डिनोमिनेटर होता है उसे मल्टीप्लाई करना होता है अपने क्वेश्चन के साथ, और फिर लास्ट में जो रिमाइंडर बच जाता है ना उसको ऐड कर देना होता है उस सारी वैल्यू में। तो सबसे पहले हम इसको सॉल्व कर लेते हैं। 75 को जब 10 से मल्टीप्लाई किया तो 750, 7 ऐड किया तो 757 आ गया, ठीक है। 757 ऊपर आएगा, जो डिनोमिनेटर में पहले से ही मौजूद है वो रहेगा। हम क्या करते हैं, इनका जो डेसिमल पॉइंट है वो फाइंड कर लेते हैं। 75 जो है वो बाहर आएगा और 757 जो है वो अंदर आएगा, क्योंकि डिनोमिनेटर वाला हमेशा बाहर आता है, बेशक वो छोटा हो या बड़ा हो, हम उसे बाहर। 75 वन ज़ा 75, या अगर आप 10 की बात करें ना, 10 ठीक है, यानी कि जैसे हमने अभी किया ना 75 को 10 से मल्टीप्लाई, 75 को जब हम 10 से मल्टीप्लाई करेंगे तो 750 आ जाएगा, 7 आ जाएगा नीचे, ठीक है। अब ये 7 छोटा है और 75 बड़ा है, तो हम पॉइंट लगाएंगे, 0 लगाएंगे। अभी जो 70 है ये छोटा है 75 से, अभी भी ये छोटा है, तो हम इस पॉइंट को फिर से यूज़ करेंगे और यहाँ पे एक 0 लगाएंगे। अब ये जो हमने एक ही टाइम पे दो ज़ीरो यूज़ किए, उसके लिए हमें यहाँ पे रिप्लेसमेंट करनी पड़ेगी 0 की। अब ये 70 छोटा था, ये पॉइंट, इस पॉइंट की वजह से ये ज़ीरो लगाया, 70 बना, अभी भी ये छोटा है, तो अब हम क्या करेंगे, फिर से एक ज़ीरो लगाना पड़ेगा, तो उसकी रिप्लेसमेंट पे हमें यहाँ पे ज़ीरो अप्लाई करना है। अगर आप यह नहीं करते तो आपका गलत हो जाएगा। 75, अब आप 75 को ना 6 से करके देखते हैं, सिक्स फाइव ज़ा थर्टी, सिक्स सेवन ज़ा फोर्टी टू, फोर्टी थ्री, फोर्टी फोर, फोर्टी फाइव, तो अभी भी ये छोटा है। अगर मैं 75 को 9 से करती हूँ, नाइन फाइव ज़ा फोर्टी फाइव, नाइन सेवन ज़ा सिक्सटी थ्री, और अगर मैं 750 को 10 से करती हूँ तो वो जो है वो बड़ा आ जाता है 750, तो अब मैं 9 से ही यूज़ करूँगी, 9 तो 675, यहाँ पे 6 बचा, 1 कैरी, अभी भी नेक्स्ट पे जाना है, यहाँ पे 9 बच गया, 1 आ गया, 10 में से 5 निकाला 5, 9 में से 7 निकाला 2, पॉइंट की वजह से फिर से 0 अप्लाई होगा, ठीक है। और अब 75 को मैं यहाँ पे करती हूँ 2 के साथ मल्टीप्लाई, क्यों छोटा है, 75 को 3 से करते हैं, थ्री फाइव ज़ा फिफ्टीन और थ्री सेवन ज़ा ट्वेंटी वन एंड ट्वेंटी टू, तो 22 अगर 4 से करूँगी ना वो बड़ा आ जाएगा, तो मुझे यहाँ पे 3 ही चाहिए। अब यहाँ तक हमारी डेसिमल जो है वो तकरीबन पूरे हो गए हैं। अगर आप ज़्यादा करना चाह रहे हैं तो आप कर सकते हैं। 0 में से 5 नहीं निकलता, कैरी लेंगे, 4 बचा 1, 10 में से 5 निकाला 5, 4 में से 2 निकाला 2, 25 पॉइंट की वजह से फिर से 0 लगाएंगे। अब देखिए 250 फिर से आ रहा है, फिर 3 अप्लाई करेंगे, फिर 225, फिर से 50 आ जाएगा, फिर से 25 आ जाएगा एंड सो ऑन ये चलता जाएगा। तो इसका जो डेसिमल पॉइंट आया है ten seven by seventy five is equals to, जो भी डेसिमल वैल्यू आई है ना आपने वो सारी की सारी लिख देनी है।
अब इस डबल फ्रैक्शन को भी सॉल्व कर लेते हैं। थर्टी सेवन को थर्टीन से मल्टीप्लाई करेंगे, फोर एटी वन आ गया। अब फोर एटी वन में ना जो ऊपर वाला रिमाइंडर है उसको ऐड कर देंगे। अब हम इनको डिवाइड कर लेते हैं। अब थर्टी सेवन को हम क्या करेंगे, थर्टी सेवन वन ज़ा थर्टी सेवन, क्योंकि हमें ना कुछ यहाँ पे हिंट मिल रहा है कि कैसे हम कर सकते हैं। थर्टी सेवन को वन से करते हैं पहले, थर्टी सेवन फोर्टी नाइन जो है थर्टी सेवन और फोर्टी नाइन यानी कि टू डिजिट टू डिजिट ले ली हमने। अगर मैं थर्टी सेवन को टू से करती हूँ ना तो बड़ा आ जाएगा, टू सेवन ज़ा फोर्टीन, टू थ्री ज़ा सिक्स एंड सेवन, सेवेंटी फोर जो कि बड़ा आ गया, तो मुझे वन से यूज़ करना है। थर्टी सेवन वन ज़ा थर्टी सेवन, नाइन में से सेवन निकाला टू, फोर में से थ्री निकाला one and zero as it is आ गया। अब थर्टी सेवन को हम ना टू से किया तो अभी भी छोटा है, हम ना थ्री से करके देख लेते हैं। वन इलेवन, तो वन इलेवन जो है ना अगर मैं फोर से करूँगी ना वो बड़ा आ जाएगा, इसलिए मैं थ्री वाला ही यूज़ कर रही हूँ। वन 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 माइनस करेंगे, ज़ीरो में से वन नहीं निकलता, कैरी लेंगे, वन टेन में से वन निकाला नाइन आ गया, ठीक है। अब ये थर्टी सेवन जो है बड़ा है और नाइन छोटा है, हम क्या करेंगे, पॉइंट लगाएंगे, ज़ीरो लगाएंगे, ठीक है। अगर देखा जाए तो टू पे सेवेंटी फोर आ रहा है, थ्री पे वन इलेवन आ रहा है, तो मैं कौन सा यूज़ करूँगी, टू वाला यूज़ करूँगी। ज़ीरो में से फोर नहीं निकलता, वन कैरी लेंगे, एट बच गया, टेन में से फोर निकाला सिक्स, एट में से सेवन निकाला वन। अब देखें सिक्सटीन छोटा है, पॉइंट लगाएंगे, ज़ीरो लगाएंगे, थ्री से ना वन इलेवन आ रहा है जो कि अभी छोटा है, तो हम ना फोर से करके देख लेते हैं। ये हम सेलेक्ट कर लेंगे क्यों के फाइव से अगर हम करते हैं ना तो फाइव से इसका बड़ा आ जाएगा, फाइव फोर वाला यूज़ करना है। वन फोर्टी एट, टेन में से एट निकाला, टेन में से एट निकाला टू, फाइव में से फोर निकाला वन। अभी भी ये छोटा पॉइंट की वजह से यहाँ पे ज़ीरो अप्लाई करेंगे तो फोर से भी बड़ा आ जाएगा और थ्री से हम यूज़ करेंगे, ठीक है, थ्री यूज़ करेंगे जो कि वन इलेवन है, माइनस करेंगे, यहाँ पे हमारे पास आ जाएगा, फिर से वही चीज़ ना रिपीट हो रही है, फिर से रिपीट हो रही है चीज़ें, ठीक है। तो नाइन फिर पॉइंट की वजह से ज़ीरो आ गया और फिर यहाँ पे हम लगाएंगे तो ये फिर से देखें ये कंटिन्यू हो जाएगा। तो अगर मैं इसको डेसिमल की फॉर्म में लिखूं तो डेसिमल में होगा थर्टीन पॉइंट टू फोर थ्री और इसके ऊपर बार लगा देंगे क्योंकि यही चीज़ बार बार ना रिपीट हो रही है।